हमारे Mi 11x के लिए एक बार फिर से Octavi OS का लेटेस्ट अपडेट आ चुका है, जिसे यूज करते हुए हो चुके हैं करीब करीब वन से टू डेज। और क्या कुछ यहाँ पे नया देखने को मिलता है, डिफरेंट वगैरह, और परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। और हमेशा Octavi के अंदर एक दो बग तो मिल ही जाते थे, तो क्या इस बार भी सेम देखने को मिलता है या फिर सारी चीज़ों को इम्प्रूव किया गया है, वो सारा डिटेल आपको आज की इस वीडियो में मिल जाएगा। क्योंकि रोम तो मुझे रियली में काफ़ी सुपर डुपर स्मूथ देखने को मिला है, लेकिन बात करना है यहाँ पे कि परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है, कस्टमाइजेशन के लुक में क्या चेंजिंग आया है और स्टिल क्या कोई बग रहता है या नहीं। तो अगर आज का वीडियो ये पसंद आता है और आपको इसी तरह का वीडियो चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। सबसे पहले अगर हम इसके अबाउट की बात करें तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि ये 3.4 है, जिसका थोड़ा सा लुक चेंज कर दिया गया है, इसका प्रीव्यू में थोड़ा बहुत बदलाव लाया गया है। एंड्रॉयड 12 आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है, जहाँ पे सिक्योरिटी पैच आपको दिखाई देता है, जो कि टू यानी फाइव का है, फाइव का। और यहाँ पे आप लॉन्ग होल्ड कर दोगे ना तो यहाँ पे एंड्रॉयड ट्वेल्व का लोगो आ जाता है। ऐसे डबल टैप ट्रिपल टैप करने की जरूरत नहीं है, बस आपको यहाँ पे होल्ड करना है इस तरीके से। तो ये भी थोड़ा चेंज हो गया है। बाकी यहाँ पे फ़ोन के सारे स्पेक्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इम्यूनिसिटी का कर्नल यूज किया गया है, लिनक्स आपको यहाँ पे इन्फोर्सिंग देखने को मिलता है, तो ये चीज़ें भी काफ़ी सही लगी। बाकी यहाँ पे स्टोरेज डिटेल वगैरह भी देखने को मिलेगा और जो मेंटेनर है उनका नेम भी। तो पूरा अबाउट चेंज हो चुका है। सिस्टम के अंदर आते हैं तो यहाँ पे लाइव ट्रांसलेशन, जेस्चर्स में बैक टैप जो कि अच्छे से काम कर रहा है, तो बस टैप किया और यहाँ पे डिटेक्ट कर लेता है और यहाँ पे जो भी एक्शन है वो काम कर जाएगा। और यहाँ पे आप देखोगे जब भी मैं यहाँ पे करता हूँ तो एक गूगल का जो लेंस है ना उसका भी फीचर्स यहाँ पे देखने को मिलता है। तो स्क्रीनशॉट के अंदर भी ये चीज़ें ऐड की गई है जो कि अच्छे से काम करती है, बट अभी इंटरनेट में थोड़ा स्लो है। ठीक है, बैक आते हैं, यहाँ पे ओपन कैमरा मिलता है, सिस्टम नेबर में तीनों बटन आपको मिल जाएंगे और यहाँ पे आपको हैप्टिक्स वगैरह के ऑप्शन मिलते हैं और फुल का भी ऑप्शन मिल जाता है और साथ ही साथ एडवांस का भी ऑप्शन दिया गया है जो कि काम करता है। बाकी यहाँ पे आपको पावर बटन पे असिस्टेंट मिल जाएगा, स्क्रीनशॉट और यहाँ पे वन हैंडेड वगैरह भी मिलते हैं जो कि अच्छे से काम कर रहे हैं। बैकअप आपको मिल जाता है, ओ टी ए अपडेट का सपोर्ट जिसका चेंजलो वगैरह भी मिलेगा। और यहाँ पे लेआउट्स वगैरह देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पे शो हो रहा है। और यहाँ पे क्या दिखा रहा है भाई, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है 3.4 और लेटेस्ट की अगर बात करें तो 3.4। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अपडेट दिखा रहा है DOWNLOAD करने के लिए, लेकिन सेम अपडेट मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, तो ये थोड़ा सा इंप्रूव होना चाहिए। डेवलपर का ऑप्शन पहले से ऑन मिलता है, ऑन करने की जरूरत नहीं है, मल्टी यूजर्स आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है गूगल का डिजिटल वेलबींग और यहाँ पे जो एंड्रॉयड ट्वेल्व का डैशबोर्ड है ना वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है जो कि आप यूज कर पाओगे। और ये ऑन रहे या ऑफ रहे आपके गेम को ये डिटेक्ट कर लेता है, तो आप ऐसे ऑन ही कर लेना ज़्यादा बेटर रहेगा, बट ऐसे भी ये डिटेक्ट करता है। एंड्रॉयड ट्वेल्व का सेफ्टी, इमरजेंसी, प्राइवेसी और यहाँ पे देख पाओगे जो आइकन है ना इनके भी थोड़ा से लुक को चेंज कर दिया गया है और हर एक सेटिंग को थोड़ा कैटेगरी दे दिया गया है जो कि पहले नहीं था। तो यहाँ पे सेटिंग के अंदर भी थोड़ा सा बदलाव किया गया है।
उसके बाद आते हैं सिक्योरिटी के अंदर, तो यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट सपोर्ट तो मिलता ही है, जिसके अंदर फिंगरप्रिंट ही दिया गया है, लेकिन ऐप्स लॉक भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि आपके फिंगरप्रिंट से काम करेगा, जहाँ पे प्रोटेक्ट कर सकते हो अपने एप्लीकेशंस वगैरह को। यहाँ पे ऑटो लॉक का टेप टाइम आउट डाल सकते हो, कितने देर पे वो ऑटो लॉक होना चाहिए, और इसके नोटिफिकेशन को भी आप यहाँ पे मैनेज है जो कर सकते हो। तो ऐप्स लॉक काफ़ी अच्छा हो चुका है, काफ़ी इंप्रूव हो चुका है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। पिन और यहाँ पे क्या देखने को मिलता है हमें, फिंगरप्रिंट। तो फेस अनलॉक अभी तक इसमें ऐड नहीं हुआ, जबकि पिक्सल वाले रोम में ऐड होना शुरू हो चुका है, तो मे बी नेक्स्ट अपडेट में ऐड हो जाएगा। तो ऐप्स लॉक के अंदर फेस अनलॉक भी यूज कर पाओगे। बाकी यहाँ पे notification, storage, app, sound. Sound के अंदर आपको देखने को मिलता है पर ऐप साउंड कंट्रोल, जो कि साउंड असिस्टेंट की तरह काम करता है, जैसे कि हमें MIUI में मिलता है। बाकी यहाँ पे आपको डॉल्बी का भी इफेक्ट देखने को मिलता है, जो कि प्रॉपर वर्किंग रहेगा, तो आपको यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आने वाला। क्लियर स्पीकर भी आपको देखने को मिलता है, जो कि नो इशूज। वहीं पे बैटरी की बात करें तो यहाँ पे प्रोफाइल दिया गया है और रियली में काम करता है, जहाँ पे मैंने सीपीयू टोटल पे डाल के चेक कर रखा है, जिसका रिजल्ट मैं आगे आपको दिखाने वाला हूँ। बाकी बैटरी यूजेज वगैरह भी मुझे काफ़ी सही लगा है और काफ़ी अच्छे तरीके से परफॉर्म करता है, बट बैटरी ड्रेन क्या है वो आगे आपको पता चलेगा। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है थीम सपोर्ट, जो कि प्रॉपर काम करता है, कोई दिक्कत नहीं आता, लेकिन यहाँ पे सिंगल ही थीम मिलता है, बाकी अलग से आपको DOWNLOAD करके ही अप्लाई करना पड़ेगा। तो ये चीज़ आपको थोड़ा ध्यान में रखने की ज़रूरत है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो इसके ऑनर सेशन दिया गया है, जहाँ पे OTA फिर से आप चेकआउट कर पाओगे, जो कि मैंने दिखाया था। और यहाँ पे इसका खुद का लैब का सेटिंग मिल जाता है, जहाँ पे सारे सेटिंग पहले जैसे ही है, बट थोड़े बहुत यूआई के अंदर चेंज दिखाई देते हैं। और इसके ऊपर टैप करोगे ना तो आप देखोगे किस तरीके का आपको एनिमेशन देखने को मिलता है, तो ये थोड़ा सा बदलाव दिखाई देता है मुझे। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है रोमिंग इंडक्टर वगैरह, सब कुछ पहले जैसा ही है, म्यूजिक विजुअलाइजर वगैरह। लॉक स्क्रीन पे भी वही सेम चीज़ आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको पैडिंग देखने को मिलता है, जो कि पहले से नहीं रहता है, आपको थोड़ा करना पड़ेगा। किधर गया भाई हमारा पैडिंग, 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 तो आई थिंक आगे सेटिंग आपको मिलेगा, ठीक है। इसके बाद जेस्चर्स आपको मिल जाएगा, डबल टैप वाला, नेप बार का ऑप्शन मिल जाता है, वॉल्यूम कंट्रोल मिल जाता है, और यहाँ पे ऑक्टावी थीम सपोर्ट मिलता है। यहाँ पे आप मैनुअली जो थीम चाहो वो आप यहाँ पे रख सकते हो, चेंज कर सकते हो, अच्छे से काम करेगा, या फिर आप वॉलपेपर वाला ही पिक कर सकते हो। तो यहाँ पे सम टाइम रिस्पॉन्स नहीं देता है जैसा कि अभी दे रहा है, और जब मैंने फर्स्ट टाइम चेक किया था उस समय ये काम कर रहा था। तो ऐसे में मैं भी आपको सिस्टम को एक दो बार रिबूट करना पड़ेगा। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही कहा कि हमेशा इसके अंदर एक दो तो बग हमें मिलते ही मिलते हैं, तो ये बग आ गया जो कि कुछ देर पहले हमारा काम कर रहा था, लेकिन अभी फ़िलहाल थोड़ा इशू कर रहा है। और यहाँ पे डार्क थीम भी यूज करने का ऑप्शन आपको जो मिल जाता है। बैक की ओर आने पे आपको मिलता है कुछ फॉन्ट्स, कुछ सिग्नल, कुछ वाईफाई, और यहाँ पे कुछ और यहाँ पे एक्स्ट्रा चीज़ें मिल जाती है। तो जो अच्छा लगता है वो आप यूज कर सकते हो। बस इसके यूआई के अंदर थोड़ा सा और इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, जैसे कि डीप फिस्ट के अंदर देखने को मिला था, वो मुझे पसंद आया था, वो ऐड हो जाए तो मज़ा आ जाएगा।
बाकी नोटिफिकेशन के अंदर वही एज, एम्बिएंट, वेटिंग का ऑप्शन मिलता है। स्टेटस बार में वही टाइम एंड डेट वगैरह, carrier level, combined network, VoLTE icon और वो वाईफाई वगैरह आइकन के ऑप्शन मिल जाते हैं। और ये है हमारा स्टेटस बार पैडिंग, जो कि पहले से काफ़ी ज़्यादा क्लोज किए रहते हैं कुछ इस तरीके से, तो आप यहाँ से इसे कंट्रोल कर सकते हो, पैडिंग वगैरह को थोड़ा सही कर सकते हो। तो ये चीज़ें भी आपको यहाँ पे मिलता है। तो ये मुझे काफ़ी सही लगा, लेकिन जैसा कि मैंने बताया एक दो बग है वो आपको मिल जाएगा। और जो डायलर है ना भाई, ऑक्टावी का डायलर हमेशा डिफरेंट रहता है और काफ़ी पसंद आता है, क्योंकि यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कॉल रिकॉर्डिंग और बाकी अदर फीचर्स वगैरह, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी अच्छे तरीके से काम भी करता है। वहीं पे बाकी अदर चीज़ों की बात करें तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे कैमरा मिलता है जी कैम का, तो भाई अलग से डालने की जरूरत नहीं है और आप मस्त वाली फोटोज यहाँ पे क्लिक कर पाओगे। वहीं पे अगर थोड़ी बहुत बैटरी डिटेल की बात करें ना, तो यहाँ पे मैंने इस ऐप का यूज किया है, तो आप देख सकते हो काफ़ी टाइम से मैं इसे यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पे सारे डिटेल मिल जाएंगे। 45 में इसने 64% चार्ज कर लिया था, 32 मिनट में 6% बैटरी ड्रॉप हुआ है। यहाँ पे आप देखो 11 आवर्स में है जो 51 बैटरी ड्रॉप किया है इसने, यहाँ पे 28 में 49 चार्ज कर लिया है। कुछ इस तरीके से आपको टोटल डिटेल यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ये भी मुझे सही लगा, लेकिन जो मैं जिस तरीके से बैटरी ड्रॉप चेक करता हूँ वहाँ पे मुझे थोड़ा ज़्यादा देखने को मिला है। तो आ जाते हैं हम अपने स्क्रीनशॉट कलेक्शन के ऊपर, ठीक है। तो स्टार्टअप से स्टार्ट करेंगे। ये है हमारा गीकबेंच का रिजल्ट, जो कि सिंगल और मल्टी थोड़ा सा वीक है MIUI के कंपेरिजन में, बट ओवरऑल कह सकते हैं अच्छा है। बाकी यहाँ पे ये है सी पी यू थ्रोटल, जिसमें ये भी काफ़ी थ्रोटल किया है, और मैंने प्रोफाइल का यूज करते हुए फिर से रन किया तो ये 91 गया, तो थोड़ा सा इंप्रूव हुआ, बट और इम्प्रूव और स्टेबल होने की ज़रूरत है। बाकी एल वन का सपोर्ट आपको मिलता है, तो अमेजन प्राइम नेटफ्लिक्स में दिक्कत नहीं आने वाला। और साथ ही साथ ये है हमारा अन टू टू, जो कि ये भी थोड़ा वीक है, क्योंकि MIUI पे ये 67 68 66 जाता है, बट यहाँ पे 60 है, लेकिन हीटिंग काफ़ी कम है और बैटरी ओवरऑल नॉर्मल है। बाकी यहाँ पे जब मैं थीमिंग का सपोर्ट यूज कर रहा था, जैसे कि मैंने बताया फर्स्ट टाइम ये काम कर रहा था, तो उसमें मुझे पिक्सल लॉन्चर का फोर्स स्टॉप देखने को मिला, तो ये बग नंबर प्रॉब्लम नंबर 2 आ जाता है इस रोम के अंदर। बाकी यहाँ पे स्टैंड बाय बैटरी ड्रॉप आप नोटिस करोगे कि 58 पे मैंने लेफ्ट किया था, टाइमिंग है जो 2 ए एम है नाइट का, और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ 6:30 पे, तो यहाँ पे बैटरी आ जाता है हमारा 48, यानी यहाँ पे बहुत कम टाइम में इसने 10% का बैटरी ड्रॉप किया है, जो कि मुझे थोड़ा सा ज़्यादा लगा कि भाई और कम होना चाहिए था या फिर नहीं होना चाहिए था, क्योंकि 2 ए एम से 6:30 ए एम बहुत कम टाइम होता है, उसमें इसने 10% का बैटरी ड्रॉप किया, जो कि मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। बाकी अगर इसका बूट एनिमेशन की बात करें तो वो काफ़ी अच्छा खासा है। यहाँ पे आपको वॉल्यूम स्लाइडर भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है और इसका ब्राइटनेस भी काफ़ी हाई रखा गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और मैंने कब भी लो कर रखा है, जब मैं ब्राइटनेस स्लाइड करूँगा ना तो यहाँ पे एक हल्का सा एनिमेशन आपको देखने को मिल जाता है, जो कि देखने में काफ़ी सही लगता है। यहाँ पे आपको थर्मल प्रोफाइल, मोटो 120 वगैरह चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है।
जो कि आप यहाँ पे चेंज कर पाओगे। अगर हम डिस्प्ले के अंदर आते हैं तो वही सारे कॉमन ऑप्शंस मिलते हैं। और आप भाई नोटिस करो ये कितना स्मूथ है, बस टच करने की जरूरत है और काफ़ी ईजी स्लाइड होता है। तो यहाँ पे भाई रोम मुझे रियली में स्मूथ लगा है, भले ही परफॉर्मेंस का जो फाइनल रिजल्ट है वो थोड़ा वीक देखने को मिला हो, वो बात अलग है, लेकिन भाई रोम इतना ज़्यादा सुपर डुपर स्मूथ है ना भाई, मज़ा सा आ जाता है। ऐसा फील होता है कि 144 आप यूज कर रहे हो तो काफ़ी सुपर डुपर स्मूथ फीलिंग यहाँ पे आती है। लेकिन वहीं पे बात करें गेमिंग कैसा है तो चलिए उसके ऊपर भी नज़र डाल लेते हैं। तो यहाँ पे भाई आप देख सकते हो एफपीएस मीटर वगैरह आ चुका है। अगर हम सेटिंग की बात करें तो 90 एफपीएस वगैरह आपको देखने को नहीं मिलता है, तो नॉर्मल सा ही है। और यहाँ पे फिलहाल मैं ब्राइटनेस को ऑटो से हटा देता हूँ ताकि आपको क्लियर दिखाई दे सके। ओके, और यहाँ पे देखा कि आपने जैसे कि स्क्रीनशॉट क्लिक हो गया तो मैंने जेस्चर ऑन कर रखा है, तो समटाइम वो दिक्कत कर देता है भाई, बताने में मर गया मैं। चलो आगे देखते हैं थोड़ा बहुत। अबे यार थोड़ा सा खेलने तो दें।
Enemy down! No mercy! Enemy down! Cover me! Nice shot! No mercy! Reloading! Dead! Expired! Cover me! Killed! No mercy! Killing spree for the red team!
Be careful. You're losing the game.
Nice shot! Cover me! Mark the location.
Red team victory.
ओ सिट मैन, यहाँ पे भाई गेम मुझे काफ़ी अच्छा लगा, इतना सुपर स्मूथ काम कर रहा है ना, टच रिस्पॉन्स मुझे हर जगह काफ़ी बेहतरीन लग रहा है, चाहे वो ओएस का ब्राउजिंग हो या फिर गेमिंग हो, हर एक जगह मक्खन सा काम कर रहा है। लेकिन वही है कि जो फाइनल स्कोर का रिजल्ट आता है वो थोड़ा वीक लगा, लेकिन यार रोम मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा है। और आई होप कि आप भी अगर इसे इंस्टॉल करते हो तो काफ़ी इंजॉय करने वाले हो, चाहे वो गेमिंग के मामले में हो या फिर इसके टच रिस्पॉन्स वगैरह के मामले में हो, क्योंकि यार काफ़ी सुपर डुपर फीलिंग आया है। लेकिन आपको क्या फील होता है इसे यूज करने के बाद, आप कमेंट ज़रूर करना। एंड मैं अपनी बताऊं तो आई लव इट। और रही बात इसे कैसे इंस्टॉल करना है, तो वही सिंपल सा मेथड होने वाला है, आपको वाइप करना है, फ्लैश करना है, फॉर्मेट करके रिबूट कर देना है। तो आप ऑरेंज फॉक्स का यूज कर लेना, मैंने इंस्टॉलेशन वीडियो अपने मेन चैनल पे दे रखा था, तो वही मेथड होने वाला है। तो thanks for watching, bye bye.